हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का online study academy में। दोस्तों, रोजगार और निर्माण का नया अंक प्रकाशित हो चुका है जो कि 21 से लेकर 27 March 2022 तक का है और इस वीडियो में हम इसी अंक का विश्लेषण करेंगे, देखेंगे क्या कुछ इंपॉर्टेंट रहा इस हफ्ते, उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट MCQ भी हैं तो उन्हें भी देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे श्योपुर से न्यूज़ है। तो श्योपुर ज़िले में एक विकासखंड है कराहल जिसका नाम है, वहाँ पे प्रधानमंत्री आवास योजना में एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। जो वहाँ पे सहारिया जाति है उनके लिए ये एक विशेष प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। इसका नाम दिया गया है प्रोजेक्ट का सहारिया विशेष प्रोजेक्ट। तो इस प्रोजेक्ट में सहारिया समाज के उन्नीस हज़ार एक सौ छाछठ हितग्राहियों को 260 करोड़ रुपए के आवास स्वीकृत किए गए हैं। तो प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत में इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है और इसी का इनाग्रेशन करने शिवराज सिंह चौहान जी वहाँ पे गए थे, जो कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, और उन्होंने अपने वहाँ पे भाषण के दौरान ये चीज़ें बताई हैं। तो सहारिया विशेष प्रोजेक्ट के अलावा वहाँ पे 150 करोड़ रुपए के विकास कार्यों का भी लोकार्पण भी किया गया है और भूमि पूजन भी किया गया है। इसके बाद देखते हैं पिछले हफ्ते चर्चा में क्या-क्या रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे सीबीएसई ने 10वीं और 12वीं बोर्ड की टर्म टू की जो परीक्षाएं हैं इनकी तारीख जारी कर दी है। तो 10वीं की बोर्ड परीक्षाएं 26 अप्रैल से शुरू होंगी और 24 मई तक चलेंगी। इसके अलावा जो 12वीं की परीक्षाएं हैं ये 26 अप्रैल से ही शुरू होंगी और 15 जून तक चलेंगी। इसके बाद देखते हैं यहाँ पे केंद्रीय विद्यालयों में जो पढ़ाने के लिए पीएचडी अनिवार्य थी उसको ख़त्म कर दिया गया है यूजीसी के तरफ से। तो यूजीसी यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, यानी कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, इन्होंने जो केंद्रीय विश्वविद्यालय में पढ़ाने के लिए पीएचडी का रिक्वायरमेंट होता था एक प्रोफेसर के लिए, एक फैकल्टी के लिए, उस पीएचडी की डिग्री को आवश्यक होना ख़त्म कर दिया। अब, अब जो पीएचडी की डिग्री अनिवार्य थी ये अब आवश्यक नहीं होगी वहाँ पे पढ़ाने के लिए। इसके बाद यहाँ पे नीट पीजी की न्यूज़ है। तो जो नीट पीजी 2021 था तो यहाँ पे जितनी भी श्रेणी थी सभी श्रेणियों का कट ऑफ 15% तक कम कर दिया गया। ये फैसला क्यों किया गया है? तो काफ़ी सारी वहाँ पे सीटें जो थी वो खाली थी, रिक्त थी, तो उनको भरने के लिए ये फैसला लिया गया है। और सारी ही कैटेगरी का जो नीट पीजी का अभी एग्ज़ाम हुआ था 2021 का, उसके सारे ही कैटेगरीज का जो कट ऑफ था इसको 15% तक कम कर दिया गया है। आगे यहाँ पे जो जेईई मेंस 2022 की परीक्षाएं थी, इसकी जो तिथि थी, डेट थी, इसमें बदलाव किया गया है। तो पहले चरण की जो परीक्षाएं थी ये 16 से लेकर 21 अप्रैल तक आयोजित होने वाली थी। अब इसको चेंज कर दिया गया है। तो अब ये परीक्षा 21, 24, 25, 29 और 4 मई और 1 मई को आयोजित की जाएगी। तो नई डेट ज़रूर नोट करिएगा। अगर आप जेईई मेंस की आपके घर में कोई एग्ज़ाम दे रहा है, प्रिपरेशन कर रहा है, तो डेट में बदलाव हुआ है तो उनको आप इन्फॉर्म कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ई वीज़ा की न्यूज़ है। तो भारत में जो 156 देशों के लिए ई वीज़ा जारी किए जाते थे 5 वर्षीय, तो कोविड के समय उनको निरस्त कर दिया गया था गाइडलाइंस के चलते। और हाल ही में वो जो 156 देश थे उनके जितने भी ई वीज़ा धारक थे भारत में, उनको तत्काल प्रभाव से बहाल कर दिया गया है।
आगे यहाँ पे एक भारत की तरफ से आर्कटिक नीति जारी की गई है। इस आर्कटिक नीति का नाम आपको याद रखना है। इसका शीर्षक है भारत और आर्कटिक सतत विकास के लिए साझेदारी का निर्माण। इसका आपको टाइटल यानी कि शीर्षक याद रखना है। तो ये नीति लाई क्यों गई है? तो इसका मेन एम ये है कि जो संसाधन संपन्न क्षेत्र हैं उनके साथ भारत की जो साझेदारी है उसको और भी ज़्यादा बढ़ाना, उसको और भी ज़्यादा गहरा करना। तो इसी कारण से इस नीति को लॉन्च किया गया है। तो इसके छः पिलर हैं, छः स्तंभ हैं, जो कि है वैज्ञानिक अनुसंधान और सहयोग उसको मजबूत करना, इसके अलावा जलवायु और पर्यावरण संरक्षण, आर्थिक और मानव विकास, परिवहन और संपर्क, शासन और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, और इसके अलावा आर्कटिक क्षेत्र में राष्ट्रीय क्षमता निर्माण। तो ये छः पिलर हैं, छः स्तंभ हैं इस नीति के। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट डे है यहाँ पे जो कि 22 मार्च को मनाया जाता है। तो आपको याद रखना है हर साल 22 मार्च को मनाया जाता है विश्व जल दिवस। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट है ये, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डे है ये। आपको डेट भी याद रखना है, आपको डे भी याद रखना है। कई बार एग्जाम में या तो आपसे डेट पूछता है कि जैसे विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है, तो 22 मार्च आप याद रख सकते हैं, या ये पूछ लेगा कि चार ऑप्शन दे देगा, पूछ लेगा 22 मार्च को इनमें से कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो आपको याद रखना है विश्व जल दिवस। इसके अलावा थीम भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। कई बार एग्जाम में आपसे डायरेक्ट थीम पूछ लेता है, जैसे कि इस साल 22 मार्च को जो विश्व जल दिवस मनाया गया 2022 में, इसकी थीम क्या थी? तो इस साल की थीम थी ground water making the invisible visible. ठीक है, थीम याद रखिएगा, ground water making the invisible visible. इसके अलावा यह दिन मनाया क्यों जाता है? तो आप सभी को पता है कि जल कितना ज़रूरी है सभी के जीवन में, चाहे वो लिविंग बींग्स हो या नॉन लिविंग बींग्स हो, तो सभी के लिए जल कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और जो साफ़ पानी है, पीने वाला पानी है, इसकी कितनी ज़्यादा कमी हो रही है पूरे विश्व भर में। तो इसी के बारे में पूरे विश्व भर में जागरूकता फैलाने के लिए कि हमें पानी का मिसयूज़ कम करना चाहिए, जो पानी है उसको रिजर्व करके रखना चाहिए, उसका संरक्षण करके रखना चाहिए, ताकि पूरे विश्व भर में जो जिनको पानी की आवश्यकता है, चाहे वो मनुष्य हो, जानवर हो, पेड़ पौधे हो, तो सबको नियमित रूप से पानी मिल सके जीवन के लिए। तो इसी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। इसके बाद देखते हैं कि चर्चा में कौन-कौन रहे हैं। तो सबसे पहले हैं इमैनुअल मैक्रोन। ये कौन है? तो ये फ्रांस के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, तो हाल ही में इन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि 2022 में अप्रैल में एक्चुअली में फ्रांस में राष्ट्रपति चुनाव होने वाले हैं और ये दूसरे कार्यकाल के लिए फिर से चुनाव लड़ेंगे राष्ट्रपति का। ठीक है, प्रेजेंट में यही राष्ट्रपति हैं फ्रांस के इमैनुअल मैक्रोन, और ये दूसरे कार्यकाल के लिए इस साल होने वाले फिर से चुनाव में लड़ेंगे। इसके बाद कौन है? इसके बाद हैं विटोमिर मैरिकिक। विटोमिर मैरिकिक, तो इन्होंने पानी के अंदर तीन सौ फीट चलकर एक विश्व रिकॉर्ड बनाया है। ठीक है, एक क्रोएशिया के फ्री डाइवर हैं जिनका नाम है विटोमिर मैरिकिक। ठीक है, इन्होंने पानी के अंदर चलकर एक नया रिकॉर्ड बनाया है। इन्होंने सांस रोककर एक पुल के अंदर लगभग तीन सौ इक्यावन फीट और आधा इंच की दूरी पैदल चल के तय की है और इतना डिस्टेंस कवर करने में उन्हें तीन मिनट छः सेकंड का टाइम लगा है। यानी कि पानी के अंदर इन्होंने लगातार तीन मिनट छः सेकंड रहकर पैदल चली, पैदल यात्रा करी और उसमें इन्होंने डिस्टेंस कवर की तीन सौ इक्यावन फीट और आधा इंच की, और ये एक विश्व रिकॉर्ड है। ठीक है, इनका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया इस उपलब्धि के लिए। इसके पहले ये जो रिकॉर्ड था ये बोरिस मिलोसिक के नाम था, ये भी क्रोएशिया से ही थे। तो इन्होंने पानी के अंदर सांस रोककर 314 फीट और 11.5 इंच की दूरी तय की थी और नया विश्व रिकॉर्ड है तीन सौ इक्यावन फीट और आधा इंच का। इसके बाद है वासु सोजित्रा। वासु सोजित्रा तो ये भारतवंशी हैं और हाल ही में अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी पर पहुंचे हैं ये। ठीक है, इसलिए इनका नाम इम्पोर्टेंट है वासु सोजित्रा। तो उत्तरी अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी है डेनाली, जो कि माउंट मैकिनले पे स्थित है। तो एक पैर पे, ठीक है, एक इम्पॉर्टेंट बात याद रखिएगा कि ये दिव्यांग हैं, इनके पास एक ही पैर है, तो इन्होंने सिर्फ सिर्फ एक पैर की मदद से फतह किया है इस चोटी पे और एक पैर की मदद से फतह करने वाले भारतीय मूल के तीस वर्षीय वासु सोजित्रा है ये। इन्होंने एक नया रिकॉर्ड बनाया है। ये जो चोटी है इसकी ऊंचाई है बीस हज़ार तीन सौ दस फीट की और इतनी ऊंचाई को छूने वाले ये पहले दिव्यांग पर्वतारोही बने हैं। ना सिर्फ पहले भारतीय, पूरे विश्व के पहले दिव्यांग पर्वतारोही बने हैं। ठीक है, इसलिए इनका नाम इम्पोर्टेंट है, विश्व रिकॉर्ड बनाया उन्होंने। इसके बाद इंडोनेशिया की न्यूज़ है। यहाँ पे हाल ही में एक ज्वालामुखी पे विस्फोट हुआ है। तो क्वेश्चन में आपसे डायरेक्टली पूछ लेता है, आपको या तो कंट्री का नाम दे देगा कि करंट में इस कंट्री में कौन से ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है, या फिर आपको ज्वालामुखी का नाम दे देगा कि ये जो एक्स वाई जेड ज्वालामुखी है ये किस देश में स्थित है जहाँ पे अभी विस्फोट हुआ है। तो इसमें आपको मेन दो ही चीज़ याद रखना है, एक तो इंडियन इंडोनेशिया जो कंट्री है और दूसरा जो ज्वालामुखी है, तो ज्वालामुखी का नाम है माउंट मेरापी। ठीक है, दो नाम आपको याद रखने हैं, इंडोनेशिया में है माउंट मेरापी, इसी में अभी हाल ही में विस्फोट हुआ है। इसके बाद ट्विटर की न्यूज़ है। यहाँ पे ट्विटर का नया डार्क वेब वर्जन लॉन्च हुआ है। ठीक है, डार्क वेब वर्जन लॉन्च हुआ है ट्विटर का। तो यहाँ से तो कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, बट फिर भी याद रख सकते हैं, पूछ भी सकता है कि रिसेंट में कौन सा सोशल नेटवर्किंग साइट है जिसका अभी हाल ही में डार्क वेब वर्जन लॉन्च हुआ। अगर करंट में क्वेश्चन में बात की जाए तो यहाँ से आ सकता है। तो ट्विटर है जिसका नया डार्क वेब वर्जन लॉन्च हुआ है। फिर है एक क्रॉस कंट्री रेस जिसका नाम है वसालोपेट। ठीक है, वसालोपेट, तो ये रेस का नाम है वासालोपेट और ये एक क्रॉस कंट्री रेस है और ये दुनिया की सबसे पुरानी इसकी रेस है। ठीक है, दुनिया की सबसे पुरानी स्की रेस है, हाल ही में संपन्न हुई है, इसलिए न्यूज़ में है। तो दुनिया की सबसे पुरानी कंट्री रेस है ये वासालोपेट, इसका नाम आपको याद रखना है। और इसमें इस बार पंद्रह हज़ार आठ सौ स्कीयर्स ने पार्टिसिपेट किया है। और ये रेस होती कहाँ है? तो ये स्वीडन के गांव से, स्वीडन में एक गांव है जिसका नाम है सालेन, ठीक है, स्वीडन का एक गांव है सालेन। तो स्वीडन के गांव सालेन से शुरू होती है और ये नब्बे किलोमीटर तक ये रेस चलती है और ये मोरा पे जाके ख़त्म होती है, ठीक है। तो ये आपको इम्पोर्टेंट क्यों है, क्यों आपको ये याद रखना है, क्योंकि हाल ही में ये रिसेंट में संपन्न हुई है तो करंट में है। दूसरी चीज़, ये दुनिया की सबसे पुरानी क्रॉस कंट्री रेस है, ठीक है। और सबसे पुरानी क्रॉस कंट्री रेस होने के साथ साथ ही ये दुनिया की सबसे लंबी क्रॉस कंट्री रेस भी है। स्कीइंग की बात हो रही है, अगर स्कीइंग में बात करें। इसके बाद है के सरवनन, ठीक है। तो के सरवनन एक्चुअली में ये ऑटो ड्राइवर थे, ये बीस सालों से लगातार ऑटो चला रहे थे, ऑटो ड्राइवर थे। और हाल ही में तमिलनाडु के कुंभकोणम नगर निगम में यहाँ पे चुनाव हुए थे, जिसमें इन्होंने जीत हासिल की और ये वहाँ के महापौर बने हैं रिसेंट में। तो इनका नाम भी न्यूज़ में है अभी रिसेंट में, तो आप याद रख सकते हैं। के सरवनन ये हाल ही में तमिलनाडु के कुंभकोणम, कुंभकोणम नगर निगम में पहले महापौर बने हैं, ठीक है। इसके बाद मालदीव की न्यूज़ है, यहाँ पे एक सतरंगी मछली मिली है, ठीक है। ये आप फोटो में देख सकते हैं जो मछली है, तो ये अभी हाल ही में मालदीव में मिली है और वैज्ञानिकों ने इसका नाम दिया है सिरिल ब्रस फिनीफेमा, सिरिल ब्रस फिनिनफेमा। तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको ज़्यादातर वैज्ञानिक नाम ही जो दिए जाते हैं वही पूछता है। तो मालदीव में हाल ही में जो सतरंगी मछली मिली है इसका नाम आपको याद रखना है सिरिल ब्रस फेनिनफेमा, फेनिफेमा, सिरिल ब्रस फेनिफेमा। इसके बाद यहाँ पे जो इंग्लैंड की रानी है इनकी न्यूज़ है। तो ब्रिटेन की महारानी है एलिजाबेथ द्वितीय, इन्होंने अपने स्थायी आवास के तौर पर जो इनका एक तरह से कह सकते हैं रेसिडेंट था, महल था, इसको चेंज किया है। तो अब सभी ने नाम सुना होगा बकिंघम पैलेस का। तो उन्नीस सौ सैंतीस से अभी तक लगातार यहीं ब्रिटिश शाही घराना था बकिंघम पैलेस। और हाल ही में महारानी एलिजाबेथ द्वितीय ने इस शाही घराने को छोड़ के जो बर्कशायर में स्थित है यहाँ पे विंडसर कैसल, ठीक है, विंडसर कैसल को अपना स्थायी आवास इन्होंने चुना है। तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, बकिंघम पैलेस की जगह अब विंडसर कैसल होगा शाही घराना ब्रिटेन का। इसके बाद है जाहरा जोया, तो इनको टाइम मैगजीन ने विमेन ऑफ द ईयर के लिए नामित किया है। तो ये ब्रिटेन में रह रही हैं, अफगानी जर्नलिस्ट हैं ये जाहरा जोया, और इनको टाइम मैगजीन ने विमेन ऑफ द ईयर की सूची में शामिल किया है।
इसके बाद इंग्लैंड का ही एक किला है पुराना, लगभग 470 साल पुराना किला है। तो एक्चुअली में यहाँ की एक दीवार गिर गई थी और रिसेंट में ही इसको वापस से रिनोवेट किया गया, उस दीवार को बनाया गया है और उसके बाद इस किले की शोभा और वैभव लौटी है। तो इंग्लैंड के न्यू हैम्पशायर में स्थित है ये चार सौ चार सौ सतहत्तर साल पुराना, जिसका नाम है हार्ट कैसल, ठीक है। 477 साल पुराना ये किला, इसका नाम है हार्ट कैसल और हाल ही में इसे रिनोवेट किया गया जो इसकी दीवार गिर गई थी और इसके बाद इसे न्यूज़ में लाया गया है। इसके बाद है ली केकियांग। ली केकियांग कौन है? तो ये चीन के प्रधानमंत्री है और इन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि इस वर्ष ये चीन के प्रधानमंत्री का पद छोड़ देंगे। तो इनका नाम आप याद रख सकते हैं, ली केकियांग। इसके बाद एक लूनर टेरेन व्हीकल है जो कि चंद्रमा पे दौड़ेगा। तो आने वाले कुछ वर्षों में फ्लैक्स लूनर रोवर चंद्रमा पर दौड़ते नजर आएंगे, ये न्यूज़ दी गई है। तो अमेरिका के पूर्वी कैलिफोर्निया और नवाडा के बीच स्थित है ये Dumont Dunes Death Valley National Park. इसी में इस लूनर टेरेन व्हीकल का परीक्षण किया जा रहा है और इसकी मेन खासियत ये है कि ये ये जो रोवर है इसको चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा सीधे संचालित किया जा सकता है, ठीक है। ये जो रोवर है इसको सैटेलाइट के थ्रू जो अंतरिक्ष यात्री हैं वो डायरेक्टली ऑपरेट कर सकते हैं और इसके अलावा जो नासा के इंजीनियर हैं वो भी पृथ्वी पे ही रह के इस व्हीकल का कमांड संभाल सकते हैं। इसके बाद अंटार्कटिका की न्यूज़ है। यहाँ पे बर्फीले समुद्र पे 107 साल पुराना जहाज़ मिला है। जो जहाज़ है इसका नाम है H M S Endurance. H M S Endurance इस जहाज़ का नाम है। तो 107 साल पुराना ये जहाज़ है जो उस समय तूफान में फंस के वहाँ पे डूब गया था और अभी 107 साल बाद इस जहाज़ को खोज के वापस निकाला गया वहाँ से। इसके बाद स्मृति शेष देख लेते हैं। तो यूक्रेन के लोकप्रिय अभिनेता हैं, ठीक है, जिनका नाम है पाशा, ठीक है। हाल ही में 33 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। तो एक्चुअली में हुआ क्या था, तो देखिए आप सभी को पता है कि रसिया और यूक्रेन के बीच में जब लड़ाई छिड़ी थी तो यूक्रेन में आर्मी की कमी थी, तो वहाँ पे रिक्वेस्ट की गई थी या जो वहाँ पे आम नागरिक थे उन्होंने आगे बढ़ चढ़ के सेना में भर्ती ली थी। तो उस टाइम पे ये जो अभिनेता हैं पाशा अली, इन्होंने भी आर्मी ज्वाइन की थी यूक्रेन में और वॉर के टाइम पे रूस से लड़ाई लड़ते समय ये शहीद हो गए अभी हाल ही में 33 वर्ष की आयु में। इसके बाद बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय गज़ल गायक हैं राजकुमार रिजवी जी। हाल ही में इनका भी निधन हुआ है 72 वर्ष की आयु में। नाम था इनका राजकुमार रिजवी। इसके बाद है सामान्य ज्ञान खेल से रिलेटेड कुछ MCQ, तो आइए एक एक करके इन्हें भी सॉल्व करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन पूछ रहा है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति जो है इसका गठन कब किया गया था? तो इसका गठन किया गया था वर्ष अठारह सौ चौरानवे में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्वारो मोराटो किस देश के दिग्गज फुटबॉलर हैं? तो ये स्पेन के दिग्गज फुटबॉलर हैं, स्पेन याद रखिएगा। इसके बाद है वाका क्रिकेट ग्राउंड ऑस्ट्रेलिया के किस शहर में स्थित है? तो जो वाका क्रिकेट ग्राउंड है ये ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में स्थित है, ठीक है। वाका क्रिकेट ग्राउंड कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया में भी कहाँ पे? पर्थ में। इसके बाद है इनमें से किस भारतीय खिलाड़ी ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में पदक नहीं जीता है? ध्यान से सुनिएगा, पदक नहीं जीता ये पूछ रहा है। तो यहाँ पे कमलप्रीत कौर, इनका नाम याद रखिएगा, कमलप्रीत कौर ने टोक्यो ओलंपिक में इस साल मेडल नहीं जीता था। बाकी बजरंग पुनिया, लवलीना बोरगोहेन और पीवी सिंधु ने मेडल जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने सबसे ज़्यादा बार डेविस कप जीतने का रिकॉर्ड स्थापित किया है? यानी सीधी सी बात है कि किस देश ने सबसे ज़्यादा बार डेविस कप जीता है ये पूछा जा रहा है। तो इसका राइट आंसर है अमेरिका। इसका बाद वर्ष 2002 में किस शहर में एशियाई खेल आयोजित किए गए थे? तो 2002 में आयोजित किए गए थे बुसान में एशियाई खेल। फिर है राइडर कप किस खेल की एक प्रतिष्ठित प्रतियोगिता है? तो राइडर कप है गोल्फ की, गोल्फ का टूर्नामेंट है राइडर कप। फिर है वी ए आर तकनीक का उपयोग किस खेल में होता है? ठीक है, कौन सी तकनीक है? वी ए आर। तो इस टेक्निक का यूज़ होता है आपके फुटबॉल में। फिर ऑस्ट्रेलिया ने वर्ष उन्नीस सौ सतासी में किस खिलाड़ी की कप्तानी में क्रिकेट विश्व कप जीता था? तो इसका राइट आंसर है एलन बॉर्डर। नेक्स्ट है कैरोलिना मरीन ने किस वर्ष बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक नहीं जीता है? ठीक है, ध्यान सुनिएगा, स्वर्ण पदक नहीं जीता ये पूछ रहा है, तो वर्ष 2017 में इन्होंने नहीं जीता था। बाकी 2014, 2015 और 2018 में इन्होंने जीता था। फिर है इनमें से किस गेंदबाज के नाम आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड है? तो इसका राइट आंसर है काइल मिल्स। फिर है जर्मनी ने विंटर ओलंपिक 2022 में कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो इसका राइट आंसर है 12। फिर है वर्ष 2016 में किस देश ने यूएफए यूरो कप का खिताब जीता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका पुर्तगाल। फिर है खेल रत्न अवार्ड जीतने वाले पहले खिलाड़ी कौन है इनमें से? तो जो चार ऑप्शन दिए हैं इनमें से सबसे पहले विश्वनाथन आनंद ने जीता था खेल रत्न अवार्ड। इसके बाद है एस्टाबेन ओकेन ने वर्ष 2021 में कौन सी फार्मूला वन रेस जीती थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स। फिर है करीम बेंजेमा किस देश के दिग्गज फुटबॉलर हैं? तो इसका राइट आंसर है फ्रांस। इसका बाद आईपीएल के 2022 सत्र में कितनी टीमें हिस्सा लेंगी? तो मैंने आपको पढ़ाया था पहले, पहले आठ टीमें पार्टिसिपेट करती थी, अभी दो और टीम जोड़ी गई हैं, तो टोटल कितनी टीमें हो गई इस साल से, यानी 2022 से 10 टीमें पार्टिसिपेट करेंगी। फिर अदिति अशोक किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व करती हैं? तो इसका राइट आंसर है गोल्फ।
फिर है कॉमनवेल्थ गेम्स को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो जो आपके कॉमनवेल्थ गेम्स हैं इनको पहले ब्रिटिश एम्पायर गेम्स के नाम से जाना जाता था। फिर है शेन वॉर्न ने टेस्ट क्रिकेट में कितने विकेट लिए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सात सौ आठ, सेवन ज़ीरो एट। फिर टोक्यो ओलंपिक 2020 में किस तैराक ने सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जीते हैं? तो इसका राइट आंसर है सेलेब ड्रेसेल। इसके बाद ऑनलाइन चेस ओलंपियाड 2020 में भारत के, भारत किस देश के साथ संयुक्त विजेता बना था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका रूस। ठीक है, ऑनलाइन चेस ओलंपियाड 2020 में भारत और रूस जो है तो दोनों संयुक्त विजेता बने थे। इसके बाद इनमें से किस खेल के परिसर को रेंज कहा जाता है? तो देखिए जो रेंज है ये आपका रिलेटेड है निशानेबाजी से, तो जो निशानेबाजी का परिसर है इसे रेंज कहा जाता है। इसके बाद है वर्ष 2021 में फ्रेंच ओपन में महिला एकल वर्ग में चैंपियन कौन बनी थी? तो इसका राइट आंसर है बारबोरा क्रेजिकोवा। फिर है रियो ओलंपिक 2016 में टेनिस में पुरुष एकल वर्ग में स्वर्ण पदक विजेता कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एंडी मरे। इसके बाद यहाँ पे कुछ खेल समाचार है, आइए इन पे नजर डालते हैं। तो सबसे पहले क्रिकेट की बात हो रही है। भारत और श्रीलंका के बीच में टेस्ट सीरीज चल रही थी, दो मैचों की सीरीज थी। दोनों ही मैच में भारत ने श्रीलंका को हरा दिया आसानी से और भारत ने दो शून्य से इस सीरीज़ को अपने नाम कर लिया, सीरीज़ को जीत लिया है। और भारत ने अपने घरेलू मैदान में लगातार पंद्रहवीं बार टेस्ट सीरीज जीती है। ठीक है, दिसंबर 2012 के बाद भारत घरेलू मैदान पे एक भी टेस्ट सीरीज़ नहीं हारा है। ठीक है, टेस्ट मैच की बात नहीं हो रही, टेस्ट सीरीज़ की हो रही है। मतलब कि 2012 से सारे ही टेस्ट सीरीज जो कि इंडिया में हुए हैं, इनसाइड इंडिया, सभी में भारत ने जीता है। ठीक है, इसके अलावा ये जो मैच था ये डे नाइट टेस्ट मैच था और भारत ने टोटल चार डे नाइट टेस्ट मैच खेले हैं, जिसमें से तीन में भारत को जीत मिली है। ठीक है, इसके बाद डे नाइट टेस्ट मैच में दोनों पारियों में श्रेयस अय्यर ने अर्धशतक बनाया और ऐसा करने वाले ये पहले भारतीय बल्लेबाज बने हैं। इसके अलावा ऋषभ पंत ने यहाँ पे 28 बॉल्स पे 50 बनाई, यानी 28 गेंदों पे अर्धशतक बनाया और टेस्ट क्रिकेट में भारत की तरफ से सबसे तेज अर्धशतक बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज बने हैं ऋषभ पंत। तो ये एक तरह का रिकॉर्ड ही है, ये आप याद रख सकते हैं। इसके बाद क्रिकेट की न्यूज़ है, जो भारतीय महिला क्रिकेट टीम की वेटरन बॉलर हैं, फास्ट बॉलर झूलन गोस्वामी, इन्होंने आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप में एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है और ये महिलाओं के जो क्रिकेट का विश्व कप होता है, महिला विश्व कप, इसमें सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाली गेंदबाज बन गई हैं। ठीक है, झूलन गोस्वामी नाम आपको इनका याद रखना है। इन्होंने इकतीस से अधिक मैचों में अभी लगभग चालीस से ज़्यादा विकेट ले लिए हैं और अभी आप सभी को पता है कि महिलाओं का विश्व कप चल ही रहा है, तो वहीं पे भारत और वेस्ट इंडीज़ का मैच हुआ था जिस दौरान उन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है।
इसके बाद यहाँ पे निखत और लवलीना की बात करते हैं तो भारत की युवा मुक्केबाज हैं ये, निखत जरीन और लवलीना बोरगोहेन। तो इनको हाल ही में एशियन गेम्स में पार्टिसिपेट करने के लिए टिकट दे दिया गया है। तो आप ये याद रख सकते हैं कि जो इस साल के एशियन गेम्स हैं वो होने कहाँ हैं, तो ये चीन के हांगझोउ में होंगे, ठीक है। इस साल एशियन गेम्स चीन चीन के हांगझोउ में होंगे। उसी के लिए लवलीना बोरगोहेन और निखत जरीन को हाल ही में टिकट दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे शतरंज ओलंपियाड की बात हो रही है तो इस साल फोर्टी फोर्थ यानी कि चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड होने वाला है। और ये जो टूर्नामेंट है पहले रशिया में होने वाला था, ठीक है। रशिया की कैपिटल मॉस्को में होना था, लेकिन आप सभी को पता है रशिया और यूक्रेन के बीच में क्या चल रहा है इस समय, तो इस कारण से इस टूर्नामेंट को शिफ्ट किया जा रहा है। और ये जो टूर्नामेंट है अब ये रशिया की बजाय भारत में होगा, ठीक है। तो भारत मेज़बानी करेगा इस साल के शतरंज ओलंपियाड की। इसके अलावा यहाँ पे अखिल भारतीय शतरंज महासंघ जो है इसके अध्यक्ष का नाम आप याद रख सकते हैं। यहाँ के अध्यक्ष हैं डॉक्टर संजय कपूर, जिन्होंने इस इंफॉर्मेशन को दिया है। इसके बाद करते हैं एक स्वीडन के दिग्गज खिलाड़ी हैं जिनका नाम है आर्मड डुप्लेंटिस, ठीक है, आर्मान डुप्लेंटिस। इन्होंने पोल वॉल्ट में अपना ही रिकॉर्ड बनाया है। तो पहले इन्होंने मतलब कि 2020 में ग्लासगो में इन्होंने विश्व रिकॉर्ड बनाया था छः दशमलव एक आठ मीटर का, ठीक है। लेकिन हाल ही में बेलग्रेड में एक इंडोर कंपटीशन चल रहा था जहां पे डुप्लेंटिस ने छः दशमलव एक नौ मीटर की जंप लगाई है और इन्होंने फिर से नया वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट कर दिया है, अपना ही रिकॉर्ड तोड़ के पुराना। इसके बाद फुटबॉल की बात करते हैं तो आप सभी ने नाम तो सुना होगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो का। तो हाल ही में ये सबसे ज़्यादा गोल किया है इन्होंने फुटबॉल में और इन्होंने नया रिकॉर्ड बना दिया है 807 गोल का, ठीक है। तो पूरे विश्व भर में अब 807 गोल हो गए हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो के और पूरे विश्व भर में इन्होंने फुटबॉल के इतिहास में सबसे अधिक करने का, सबसे अधिक गोल करने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। इसके पहले जो रिकॉर्ड था ये चेक रिपब्लिक के प्लेयर थे जिनका नाम था जोसेफ बाइकन, ठीक है, जोसेफ बाइकन, इन्होंने 806 गोल किए थे। तो ये विश्व रिकॉर्ड इनके नाम था। अब क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने इनसे एक गोल ज़्यादा करके 807 गोल करके नया रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे एक क्रॉस कंट्री स्की मैराथन है जिसका जो विनर हैं ये हैं रोमन फर्जर, ठीक है। तो स्विट्ज़रलैंड के दिग्गज स्कीयर हैं रोमन फर्जर, इन्होंने हाल ही में एंगडिन इस स्की क्रॉस कंट्री मैराथन, ठीक है, एंगडिन स्की क्रॉस कंट्री मैराथन ये मैराथन का नाम है। तो इस मैराथन को इन्होंने जीता है और ये चौथी बार है जब इन्होंने इस मैराथन को जीता है, ठीक है। तो आपको स्कीयर का नाम याद रखना है रोमन फर्जर।
तो इस मैराथन को इन्होंने पूरा करने के लिए एक घंटा पैंतीस मिनट और उनसठ दशमलव पाँच सेकंड टाइम लिया है। इसके बाद यहाँ पे टेनिस से न्यूज़ है तो एटीपी ने, जो कि विश्व टेनिस की शीर्ष संस्था है, association of tennis professional ATP, इन्होंने जर्मनी के युवा टेनिस स्टार अलेक्जेंडर ज्वेरेव को आठ सप्ताह के लिए निलंबित कर दिया है। तो ये प्रतिबंध क्यों लगाया गया है? क्योंकि अभी हाल ही में मैक्सिकन ओपन एक टूर्नामेंट चल रहा था, ठीक है, तो उस टूर्नामेंट के दौरान अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने अंपायर से दुर्व्यवहार किया और इस कारण से इन पे एटीपी द्वारा आठ सप्ताह का निलंबन किया गया, निलंबित किए गए हैं ये आठ सप्ताह के लिए। इसके बाद बात करते हैं ICC player of the month की। तो ये जो नया अवार्ड था पिछले साल से शुरू किया गया था, तो इसमें आप सभी को पता है हर मंथ के लिए ये दो विनर्स चुने जाते हैं जो कि उस मंथ में सबसे अच्छा प्रदर्शन करते हैं क्रिकेट में। एक मेल्स में एक फीमेल में, दो कैटेगरी में विनर आते हैं। तो फरवरी के लिए अभी हाल ही में विनर अनाउंस किए गए हैं। तो अगर पुरुषों में बात करें तो भारतीय युवा बल्लेबाज श्रेयस अय्यर को इस अवार्ड दिया गया, इस अवार्ड को फरवरी मंथ के लिए। और वहीं अगर विमेंस में बात करें महिला वर्ग में, तो न्यूजीलैंड की ऑलराउंडर हैं एमिलिया केर, तो इनको विमेंस में इस प्राइज़ को दिया गया है फरवरी के लिए। तो दोनों का नाम आपको याद रखना है, मेंस में श्रेयस अय्यर और वुमेंस में एमिलिया केर। इसके बाद यहाँ पे कुछ समय की देख लेते हैं। तो इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड ने सड़क निर्माण के लिए 100 घंटे में बिटुमिनस मिक्स की अधिकतम मात्रा तैयार करने का रिकॉर्ड बनाने के लिए एक प्रमाण पत्र दिया है और ये प्रमाण पत्र दिया गया है केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्रालय को, ठीक है। तो 100 घंटे में बिटुमिनस मिक्स की अधिकतम मात्रा तैयार करने का इन्होंने रिकॉर्ड बनाया है, जिसके लिए ये एक रिकॉर्ड बनाया गया है इनके द्वारा और इसके लिए इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड ने इन्हें एक प्रमाण पत्र प्रदान किया है। इसके बाद यहाँ पे दूतावास की न्यूज़ है भारत की। तो यूक्रेन में जो भारत का दूतावास था, तो वहाँ पे क्योंकि अभी सिचुएशन सही नहीं है, तो भारत ने डिसाइड किया है कि भारत का जो दूतावास है उसको अस्थायी तौर पे यानी कि टेम्परेरी तौर पे यूक्रेन से पोलैंड पे शिफ्ट किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है, जो दूतावास है इसको यूक्रेन से पोलैंड शिफ्ट किया जा रहा है। इसका जो ब्रह्मोस मिसाइल है इसके एक नए संस्करण का डेवलपमेंट किया जा रहा है, इसे विकसित किया जा रहा है। तो भारत की सामरिक ताकत को बढ़ाया जा रहा है, इसके लिए इसका डेवलपमेंट किया जा रहा है। तो ये विद इन अ मिनट ही 800 किलोमीटर तक दुश्मन के ठिकानों को निशाना बना सकते हैं, मतलब कि इसका जो रेंज है ये लगभग 800 किलोमीटर होगा, ठीक है। तो इसी ब्रह्मोस के नए वर्जन का हाल ही में डेवलपमेंट चल रहा है। इसके बाद यहाँ पे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अहमदाबाद में ग्यारहवें खेल महाकुंभ का शुभारंभ किया है, उसकी न्यूज़ है, ठीक है। तो 12 साल पहले ये जो टूर्नामेंट था इसे शुरू किया गया था गुजरात में, उस समय जब वहाँ के मुख्यमंत्री थे नरेंद्र मोदी जी। तो उन्होंने 12 साल पहले इसकी शुरुआत की थी और अभी रिसेंट में ही ये ग्यारहवां एडिशन है, इलेवेंथ एडिशन है, तो ग्यारहवें खेल महाकुंभ का शुभारंभ किया गया है। तो 2010 में इसकी शुरुआत की गई थी, वहाँ पे 16 खेलों और 13 लाख प्रतिभागियों के साथ इस टूर्नामेंट को शुरू किया गया था। और अगर आज की बात करते हैं तो आज ये इतना ज़्यादा डेवलप हो चुका है टूर्नामेंट कि 16 की जगह यहाँ पे 36 खेल हो चुके हैं और 26 पैरा स्पोर्ट्स भी इसमें शामिल हो चुके हैं। तो आपको याद रखना है कि अहमदाबाद में इसका शुभारंभ किया गया है और इस साल ये इलेवेंथ एडिशन हो रहा है इस गेम्स का। इसके अलावा प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अहमदाबाद में ही राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय का जो भवन है इसको भारत को समर्पित किया है, इसका इनॉग्रेशन किया है। ठीक है, कहाँ पे? अहमदाबाद में राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय का एक भवन है, उसको भारत को समर्पित किया गया है। तो आज के अंक में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है और यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि जैसे ही अगला अंक आए प्रकाशित हो और उसकी वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। इसके अलावा आप online study academy को टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आपको डेली करंट अफेयर है, डेली वोकैब है, डेली जीके है, अलग अलग मैगजीन है, न्यूज़पेपर है, उसका नोटिफिकेशन है, जॉब्स का नोटिफिकेशन है और सबके पीडीएफ हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट, जो कि आपको एक ही प्लेस में मिल जाएगी। तो मेक श्योर इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो करिएगा। इंस्टाग्राम के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अंक के प्रकाशन के बाद। तब तक के लिए take care and thank you guys.